Hello friends, welcome to my channel library goal. मैं ज्योति आज फिर आपके साथ एक टॉपिक डिस्कस करूंगी जो है SDI। SDI का फुल फॉर्म होता है Selective Dissemination Information, मतलब कोई चीज़ चयन करके, चयनात्मक तौर पे जो हम सेलेक्ट करके, जो सेलेक्ट करता है यूज़र चयन करता है, उसके अकॉर्डिंग हम उसको इन्फॉर्मेशन पहुंचाते हैं, वो भी इंटरनेट इंटरनेट के थ्रू कंप्यूटर बेस होता है ये। SDI SDI हम CAS हमने पिछली बार पढ़ा था, CAS क्या होता है। CAS का SDI मैंने लास्ट टाइम ही आपको बताया था, ये इसका न्यू वर्जन कह सकते हैं हम, जो पूरी तरह से कंप्यूटर बेस होता है, ऑनलाइन होता है ये हमारा। और इसको इस, इसकी स्थापना किसने की थी या इसको बनाया किसने था, तो वो H.P. LUhan थे 1961। स्टार्ट तो इन्होंने 1980 से 1959 के पास से ही कर दिया था, पर कंप्यूटर कंप्यूटराइज ये पूरी तरह से 1961 में हुआ था। अब यहाँ पे हमने H.P. LUhan की बात की है, तो H.P. LUhan से एक दो पॉइंट है जो मैं आपको बताना चाहूँगी। H.P. LUhan ने, आप सब ने देखा होगा, एक यूनिटम यूनिटम एक इंडेक्सिंग होती है, उस इंडेक्सिंग इंडेक्सिंग को दिया था कॉल्विन मुक्स ने, लेकिन उस टर्म को यानी यूनिटर्म को टर्म जो दिया था वो H.P. LUhan ने दिया था, U N T E R M। इस शब्द को, इस वर्ड को जो है H.P. LUhan ने दिया था। इसके साथ साथ आपने देखा होगा क्विज इंडेक्सिंग होती है जो KWIC, उसको भी हमारे H.P. LUhan ने ही दिया था, H.P. LUhan ने दिया था। इसका फुल फॉर्म होता है कीवर्ड इन कॉन्टेक्स्ट इंडेक्सिंग। तो आप आपको ये ध्यान रखने, क्योंकि ये छोटे छोटे क्वेश्चंस हैं जो आते हैं कि H.P. LUhan या यूनिटम यूनिटम किसने दिया था, या फिर क्विज वर्ल्ड किसने दिया था, तो इसको हमें ध्यान देना पड़ेगा कि H.P. LUhan ने ही यूनिटम और क्विज दोनों ही शब्द जो हैं वो इन्होंने दिया था। इंडेक्सिंग बाद में बनाई गई थी उसका। तो H.P. LUhan हमने देख लिया कि H.P. LUhan ने SDI दिया था 1961 में, पूरी तरह से कंप्यूटराइज कर दिया गया था। SDI करता क्या है? SDI जो भी सेलेक्टिव इंफॉर्मेशन होती है, मतलब जो यूज़र्स होते हैं, यूज़र्स हमारे जो भी कैट जो भी सेलेक्ट करते हैं अपना इंटरेस्ट ऑफ एरिया या इन से रिलेटेड इंफॉर्मेशन वो चाहते हैं, सिर्फ उनको सेलेक्टिव चीज़ें पढ़ाई बताई जाती हैं। जैसे हमने बताया था कि C S C S last हमने पढ़ा था, CS में क्या किया जाता है कि CS हमारा जो होता है उसके अंदर हम हर तरह की इंफॉर्मेशन यूज़र को प्रोवाइड करते हैं उनके इंटरेस्ट ऑफ एरिया के अकॉर्डिंग, लेकिन फिर भी हम उसमें कुछ एक्स्ट्रा चीज़ें भी दे दे सकते हैं और सभी यूज़र्स को इक्वली देते हैं जो भी इंफॉर्मेशंस होती हैं। पर SDI में हम उन्हीं यूज़र्स को देते हैं या यूज़र्स के इंफॉर्मेशन, यूज़र को इन्फॉर्मेशन देते हैं जो उन्होंने सेलेक्ट किया है। उन्होंने जो क्राइटेरिया सेलेक्ट किया होगा, जो एरिया जिसमें उनको इन्फॉर्मेशन चाहिए होगी, जिसकी उनकी नीड होगी, सिर्फ उनके सेलेक्टिव एरियाज़ के अकॉर्डिंग हमको इन्फॉर्मेशन देते हैं। ये सर्विस हमेशा जो है यूज़र के इन, मैंने आपको बताया इंटरेस्ट ऑफ एरिया के अकॉर्डिंग प्रोवाइड की जाती है। इंटर लाइब्रेरी लोन भी हमारी SDI Service में प्रोवाइड की जाती है, ट्रांसलेट सर्विस भी प्रोवाइड की जाती है। अब इंटर लाइब्रेरी लोन हम सभी जानते हैं, अगर हमारी लाइब्रेरी में वो अवेलेबल नहीं होता तो हम दूसरी लाइब्रेरी से उसको लेकर यूज़र को, अपने यूज़र को अवेलेबल कराते हैं ताकि वो सेटिस्फाई हो। और साथ ही साथ ट्रांसलेट सर्विस, मान लीजिए किसी डॉक्यूमेंट या कोई बुक या कोई भी रिलेटेड इन्फॉर्मेशन है और वो उसकी फॉर्म जो है उसका ट्रांसलेट अपनी उसमें चाहते हैं तो उनको हम ट्रांसलेट करवा के भी उस इंफॉर्मेशन को प्रोवाइड करते हैं। चलिए SDI का वर्क कह लें, स्टेप कह लें, हम उसके बारे में बात करते हैं। SDI में हमारे जो है एक, आप सबने देखा है यूज़, जब हम कंप्यूटर पे बैठते हैं तो अलग-अलग सॉफ्टवेयर्स होते हैं और सॉफ्टवेयर पे हम अलग-अलग तरीके से यूज़र की हर एक डिटेल बनाते हैं ताकि एक पूरा उनका, वो, हम कह सकते हैं कि उनका इंटरेस्ट ऑफ एरिया से लेकर हम हर चीज़ एक क्राइटेरिया बनाते हैं। और उससे हमें क्या होता है कि हम एक वो भी लगा देते हैं कि ताकि हमें टाइम टू टाइम हम भी अपडेट हों, साथ में यूज़र को भी अपडेट करते रहें। उसी तरह ये SDI है, सेम हमारा SDI में हम यूज़र की पहले प्रोफाइल बनाते हैं, फिर डॉक्यूमेंट प्रोफाइल करते हैं यूज़र की, फिर उसके बाद हम उसे मैच करते हैं प्रोफाइल को डॉक्यूमेंट प्रोफाइल से कि यूज़र ने जो जो चीज़ें बताई हैं या उनका क्राइटेरिया है वो फुलफ़िल हो रहा है कि नहीं हो रहा, हम उसको देखते हैं और उसको हम मैच कराते हैं। एंड then match करने के बाद एक नोटिफिकेशन उन्हें देते हैं कि जो इन्फॉर्मेशन हम आपको सेंड कर रहे हैं, ठीक है, यूज़र को हम जब कोई इन्फॉर्मेशन सेंड करते हैं ताकि वो यूज़र को ईज़िली नोटिफिकेशन के थ्रू मिल जाए, यूज़र अपडेट हो जाए, उसको पता चल जाए कि लाइब्रेरी में ये चीज़ें आई हैं या उनको हम प्रोवाइड, वो जो उनका सेलेक्टिव एरिया है वो हम उनको प्रोवाइड, सेलेक्टिव एरिया से जो भी इंफॉर्मेशन है उनको हम नोटिफिकेशन के थ्रू प्रोवाइड करते हैं। अगर यूज़र को उन, वो सही लगती है कि उनके इंटरेस्ट ऑफ एरिया के अकॉर्डिंग हमने वो इंफॉर्मेशन उन्हें दी है, उन्हें सही लगती है, तो फिर वो अपना एक फीडबैक देते हैं। अगर नहीं सही लगती है तो वो उसमें अपनी क्वेरीज भी बताते हैं अपनी फीडबैक में कि यू हमें ये इन्फॉर्मेशन चाहिए थी एंड ये इन्फॉर्मेशन नहीं चाहिए थी। तो वो अपने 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 एक्सपीरियंस के अनुसार उनको जो भी फीडबैक देना होता है वो देते हैं और उनके यूज़र जो भी फीडबैक देता है उसके अकॉर्डिंग हम उसमें चेंजेस करते हैं। अगर यूज़र ने कहा नहीं ये इंटरेस्ट ऑफ एरिया है मेरा बट आपने गलत इन्फॉर्मेशन दी है, तो फिर हम उनका फीडबैक लेने के बाद फीडबैक लेने के बाद उस सर्विस में या उन उससे रिलेटेड जो भी इंफॉर्मेशन आती है उसको मॉडिफाई करते हैं एंड मॉडिफाई करके फिर हम यूज़र तक पहुंचाते हैं। ये हमारे स्टेप थे SDI को जिसको फॉलो किया जाता है। और SDI पूरी तरह से हमारे कंप्यूटर बेस होता है, जैसे मैंने आपको बताया जो भी इंफॉर्मेशन है वो कंप्यूटर बेस पे ही मिलती है, यानी ऑनलाइन मिलती है। और जो यूज़र इस लाइब्रेरी से अटैच होते हैं, उनको मेम्बरशिप्स होते हैं, उनको भी उनको हम जो है इसी तरह से प्रोवाइड करते हैं कि उनकी प्रोफाइल बनाते हैं, फिर उनका डॉक्यूमेंट प्रोफाइल को मैच करते हैं, उनके फिर इंटरेस्ट ऑफ एरिया के अकॉर्डिंग हम जो भी डॉक्यूमेंट्स है उसको मैच करते हैं, फिर उनके इंटरेस्ट ऑफ एरिया से हम उनको इन्फॉर्मेशन प्रोवाइड करते हैं। देन उनको एक नोटिफिकेशन मिलता है, नोटिफिकेशन ओपन करने पे उन्हें जो भी इन्फॉर्मेशन दी गई है अगर उन्हें सही लगती है तो वो अपना फीडबैक देते हैं और नहीं सही लगती तो उसका भी फीडबैक देते हैं। और जैसा भी फीडबैक आता है उनकी तरफ से फिर हम उसे मॉडिफाई करने की कोशिश करते हैं एंड मॉडिफिकेशन करके हम यूज़र को फिर उनके सेलेक्टिव जो भी इंफॉर्मेशंस है उनको हम प्रोवाइड करते हैं। ये था हमारा आज का एक टॉपिक SDI। SDI में हमारा मेनली जो चीज़ें पूछी जाती हैं वो यही क्वेश्चंस होते हैं कि किसके अंदर फीडबैक पूछा जाता है। कभी-कभी आपने देखा होगा एक क्वेश्चन पूछा जाता है कि लाइब्रेरी के अंदर किसके अंदर जो है हमारा फीडबैक सर्विस दी जाती है, फीडबैक सर्विस किसके अंदर है, मोटिफिकेशन सर्विस किसके अंदर है, यूज़र प्रोफाइल किसकी बनाई जाती है। तो ये एक छोटा सा स्टेप है जो सिक्स स्टेप में डिवाइडेड है। उन सिक्स स्टेप को हर एक लाइब्रेरी फॉलो करती है जहाँ जहाँ पे SDI यूज़ किया जाता है। एंड देन साथ ही साथ हमारा H P Luhan most important question आता है, SDI किसने दिया था Selective Dissemination Service, तो वो हमारे H.P LUhan ने दिया था 1961। और मैंने एक दो छोटे पॉइंट और बताए जो है क्विज एंड क्या कहते हैं यूनिट टर्म शब्द जो हैं दोनों ही वर्ड जो हैं वो एच पी हम H.P LUhan ने लाइब्रेरी के अंदर दिया था। तो इसी तरह से मैं आपको और भी छोटे-छोटे टॉपिक जो है मैं आप छोटे-छोटे टॉपिक जो है मैं उनको बताने की कोशिश करती रहूँगी। एंड साथ ही साथ आई होप आपको ये वीडियो अच्छा लगा होगा। एंड अगर आपके लिए यूज़फुल है तो प्लीज़ लाइक करें एंड शेयर करें। एंड अगर आपको किसी भी टॉपिक के बारे में कुछ भी जानना है तो प्लीज़ कमेंट सेक्शन में बताएं कि आपको किस टॉपिक के बारे में जानना है। मैं जल कोशिश करूँगी जल्द से जल्द मैं आपको उसके बारे में बताऊँ, उससे रिलेटेड जो भी इन्फॉर्मेशन होगी या उससे रिलेटेड जो भी टर्म या कुछ भी होगा मैं आपको प्रोवाइड करने की पूरी कोशिश करूँगी जो आपके लिए यूज़फुल हो। अगर आपको अच्छा लगा तो प्लीज़ लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें और जितना हो सके प्लीज़ लाइक करें, शेयर करें। और अगर आपको कोई भी टॉपिक जानना है तो प्लीज़ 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 मुझे बताएं।